एक दिन खान साहब पान खाने के उदेशे से एक दुकान पर जाते हैं तभी अचानक उनकी नजरें उस दुकान पर लगे बाल क्रिश्न की छवी पर पड़ती है उन्होंने उस पान वाले से पोछा भाई ये नन्हा सबालक कौन है जिसका इतना कोमल सरीर परंतु इसके पाउं में एक जूती तक नहीं ये जिस जमीन पर खड़ा है वो कितनी खुरदरी है तब ही पान वाले ने कहा भाई खान साहब इसका नाम श्याम है और अगर इसके इतने ही फिक्र है तो आप ही इसके लिए जूते बना कर लाईए ना ये बात खान साहब के हरदय को छूग गई फिर क्या था दूसरे ही दिन हाथों में नन्य श्याम के चर्ण पादुका लिए वे उसी पान वाले से पूछते हैं बताओ कहां मिलेगा श्याम चर्ण पादुका लेकर सबसे पूछी रहे रस खान बताओ कहां मिलेगा श्याम पान वाले ने देखा कि यह तो सचमुछी चर्ण पादुका लेकर आ गया उसने अपना पला ज़ाडते हुए कहा देखो भाई यह नन्य बालक यहां तो तुम्हें नहीं मिलेगा सायद कहीं और मिल जाए जाकर किसी दूसरे से पूछते क्यों नहीं उस नन्य श्याम की सूरत को अपने दिल में बसाए खान साहब चल पड़ते हैं और रास्ते में आने जाने वाले हर व्यक्ति से पूछते हैं वो नन्या सावालक है सावली सी सूरत है बाल घुंघराले उसके पहनता मोर मुकुट है नैन उसके कजरारे हाथ नन्हे से प्यारे बांधे पैजनिया पग में बड़े दिल कश है नजारे खायल कर देती है दिल को उसकी एक मुसकान बता वो कहां मिलेगा शाम बता वो कहां मिलेगा शाम स्रेक्रिष्ण ने देखा कि यह भब मुझे नन्हे श्याम के रूप में ढूंड रहा है वह तो मुझे इस रूप में पहचान भी नहीं पाएगा समझ में आया जिसका पता तुम पूछ रहा है वो है पाके पिहारी जिसे तुम ढूंध रहा है कहीं वो शाम कहाता कहीं वो कृष्ण मुरारी कोई सांवरिया कहता कोई गोवर धन धारी नाम हजारों ही है उसके कई जगह में धाम बताओ कहां मिलेगा शाम उस भले व्यक्ति ने खान जी को व्रिन्दा वन जाने को कहा फिर क्या था मानो मुसाफिर को मंजिल मिल गई हो बिना खाए पिये लगातार चलते हुए खान साहब व्रिन्दा वन में कृष्ण के मंदिर तक जा पहुंसते हैं पागलों जैसी हालत हाथों में जूते लिए अन्य समुदाय के होने के कारण मंदिर के पुजारियों ने उन्हें अंदर आने से मरा कर दिया नन्हें स्याम से मिलने की आस लिए खान साहब रो पड़े मुझे ना रोको भाई मेरी समझो मजबूरी शाम से मिलने दे दो बहत है काम जरूरी सीड़ियों पे मंदिर के डाल कर अपना डेरा कभी तो घर के बाहर शाम आएगा मेरा इंतजार करते करते ही सुबह से हो गई शाम बता वो कहां बता वो कहां मिलेगा शाम खान सहब के मन में नन्हे स्याम से मिलने की आस थी इसे विश्वास के साथ वे वही मंदिर की सीड़ियों पर रात भर बैठे रहें जाग कर रात बिताई भोर होने को आई तभी उसके कानों में कोई या हट सी आई वो आगे पीछे देखे वो देखे ताए बाए वो चारों पूरे ही देखे नजर कोई ना आए छुकी नजर तो कदमों में ही बैठा नन्हा शाम बताओ कहां मिलेगा शाम बताओ कहां मिलेगा शाम बताओ कहां मिलेगा शाम उस नन्धे स्याम की जैसी छवी भर्त खान जी ने अपने हिरदय में बसाई थी ठेक वैसी ही उन्होंने अपने सामने पाया खुशी से गदगद होकर गोद में उसे उठाया लगा कर के सीने से बहुत ही प्यार लुटाया पादु का पहनाने को पाम जैसे ही उठाया नजारा ऐसा देखा कलेजा मूँ को आया काटे चुब चुब करके खायल काटे चुब चुब करके खायल उए तिनन्धे पाउं बतावो काहा मिलेगा शाम बतावो काहा